सब्सक्राइब करिए Pandey ji Technical चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, अगर आप एक यूपी पॉलिटेक्निक first semester के स्टूडेंट हैं एंड प्रिपरेशन कर रहे हैं इस बार के UP polytechnic first semester examination के लिए, तो आज आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। आपको पता चलने वाला है mathematics का मॉडल पेपर जो न्यू पैटर्न पे आधारित है, जो न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग ये मॉडल पेपर आपके लिए तैयार किया गया है। सो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिएगा क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम है वो बहुत नियर आ गया है। आपका एग्ज़ाम का डेट जो है वो आठ दिसंबर को है। ऐसे में आपको मॉडल पेपर से तैयारी करनी चाहिए एंड अधिक से अधिक क्वेश्चन बैंक से आप पढ़ाई करनी चाहिए, ठीक है। और जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ वाली वीडियो है हमारे चैनल पे, सभी को आपको ज़रूर देखना चाहिए ताकि उससे आपका तैयारी और भी परफेक्ट हो सके, ठीक है दोस्त। तो सबसे पहले तो ये बता देना चाहेंगे कि ये पूर्णांक मतलब पचास मार्क्स का को पेपर होगा जिसके लिए आपको ढाई घंटे समय दिया जाएगा। अब कुछ इन्फॉर्मेशन है कि सभी प्रश्नों को हल कीजिए और उसके बाद से परीक्षार्थी को सलाह दी जाती है कि वे प्रश्न पत्र के दोनों अनुवादों में सांख्यिकीय आंकड़ों का मिलान कर लें। यदि किसी प्रश्न में अनुवाद हिंदी अनुवाद के किसी प्रश्न की भिन्नता हो तो परीक्षार्थी प्रश्न का उत्तर अंग्रेजी अनुवाद के अनुसार दें, ठीक है। और तीसरा इन्फॉर्मेशन कह रहा है कि परीक्षार्थियों द्वारा मोबाइल फ़ोन पेजर का प्रयोग मान्य नहीं है, ठीक है। अब बढ़ जाते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर कि क्वेश्चन किस टाइप के पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले आपको ये बता दें कि जो सबसे पहला क्वेश्चन होता है वो बहुविकल्पी टाइप का पूछा जाता है, जिसमें दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और दस का आंसर आपको देना रहेगा। कुल तो दस से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन इसमें दस का आंसर ही आपको देना पड़ेगा और इसके लिए प्रत्येक के लिए एक अंक दिया जाएगा आपको, यानी कि दस क्वेश्चन अगर आप करते हैं तो दस नंबर आपको मिल जाएगा। देखिए, बहुत सारा सिंपल क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है। डिप्लोमा का पेपर उतना हार्ड नहीं होता है, बट अगर आप अच्छे तैयार तरह से तैयारी किए होंगे तो बहुत आसानी से कर सकते हैं। जैसा कि पहले आप क्वेश्चन देख रहे हैं, समांतर श्रेणी का है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। दसवां पद निकालना है, आराम से आप निकाल सकते हैं। फिर A vector A plus vector B इसमें निकालना है, ये भी आराम से आप निकाल सकते हैं। इसका कोण निकालना है। फिर ये सब जितने भी साड़ी के जैसे हो गए, डिफ्रेंसिएशन के, ये सारे क्वेश्चन इजी हैं, बट आपको बहुत ही अच्छे तरीके से करना है। अगर आप आपको इसमें एक दो क्वेश्चन नहीं भी आते हैं तो कुल बारह प्रश्न या फिर ग्यारह प्रश्न दिए जाते हैं जिसमें आपको दस क्वेश्चन ही करने होते हैं, ठीक है। बढ़ जाते हैं दोस्तों दूसरे क्वेश्चन की तरफ। तो दूसरा क्वेश्चन जो है वह आपका, वो भी आपको आपको जो है वो दो नंबर का है और इसमें पांच क्वेश्चन आपको करने हैं जिसमें प्रत्येक के लिए दो अंक दिए जाएंगे, तो कुल टोटल दस नंबर के। दूसरा क्वेश्चन भी हो गया जिसमें और पहला ही दिया है कि ये one plus one upon three plus one upon nine plus one upon Twenty seven plus dot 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 infinitive का योगफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो आप अगर समांतर श्रेणी अच्छे से पढ़े होंगे तो आप इस क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें भी नीचे वाला दूसरा भी यही कह रहा है कि दसवां पद ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो अब बढ़ जाते हैं यहाँ पे कि वही दूसरे में का जो है वो लॉ तक दिया गया है, ठीक है। अब दूसरा में ब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ए वेक्टर दे दिया है, ठीक है, और बी वेक्टर दे दिया है और A vector cross B vector कह रहा है, ठीक है। तो साड़ी के सहायता से जैसे हम ज्ञात करते हैं उसकी सहायता से हम निकाल लेंगे। फिर ये सम्मिश्र संख्या का क्वेश्चन पूछा है कि मापांक ज्ञात कीजिए। फिर उसके बाद अवकल गुणांक पूछा है। फिर उसके बाद से यहाँ से त्रिभुज की भुजाओं कोणों एवं में संबंध वाला चैप्टर से क्वेश्चन पूछा गया। ओवरऑल ये जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे बहुत ही ज़्यादा ईजी हैं अगर आप ट्वेल्थ करके आए हैं, बट अगर आप टेंथ करके आए हैं तो थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, बट अगर आप ट्वेल्थ करके आए हैं तो आपको थोड़ी बहुत भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें ट्वेल्थ में आपको पढ़ने को मिली होंगी, ठीक है दोस्त। बढ़ जाते हैं अपने तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तो तीसरे क्वेश्चन में निम्नलिखित में किन्हीं दो भागों को हल कीजिए। इसमें तीन क्वेश्चन दिया गया है जिसमें आपको केवल दो क्वेश्चन करने हैं और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए पाँच अंक निर्धारित हैं, ठीक है। तो ये न्यू पैटर्न, न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग ये जो मॉडल पेपर है ये आपको जानना बहुत ज़रूरी था, ठीक है दोस्त। तो ये ये भी क्वेश्चन में ये जैसे बाइनोमियल थ्योरम का ये क्वेश्चन आ गया कि four x upon five a plus five a upon four x to the power ten के मध्य पद ज्ञात कीजिए, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन कह रहा है, दूसरा सदिश वाला क्वेश्चन है और तीसरा डिमाइवर प्रमेय से लिया गया है क्वेश्चन। तो ये ओवरऑल ये जितने भी क्वेश्चन है और ट्वेल्थ वाले के लिए थोड़ा ईजी हैं, बट अगर टेंथ वालों की बात करें तो टेंथ वालों के लिए थोड़ा बहुत हार्ड पड़ जाएगा, ठीक है। और जैसे ये चौथा क्वेश्चन बात कर लेते हैं इसके लिए, तो इसमें भी आपको दो क्वेश्चन करना होगा जिसमें आपको पूरा तीन क्वेश्चन दिया होगा। अगर आपको इसमें से एक क्वेश्चन नहीं भी आ रहा है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि इसमें केवल आपको दो ही क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। जिसमें एक क्वेश्चन आपको सारणिक से है, ठीक है, क्रेमर की सहायता से जो एक्स वाई जेड का मान फाइंड करना है और उसके बाद से कॉस एक्स का अवकल गुणांक प्रथम सिद्धांत से ज्ञात करना है। और या फिर अगर ये क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है तो ये इसका डिफ्रेंशिएशन करके इतना प्रूफ करना है, ठीक है। तो ये ओवरऑल ये भी इजी है ट्वेल्थ वालों के लिए, ठीक है। और टेंथ वाले थोड़ा ज़्यादा मेहनत करेंगे तभी उनको मतलब अच्छा खासा नंबर आ सकता है। ऐसा नहीं है कि टेंथ वाले अच्छा नंबर नहीं ला सकते हैं, अधिकतर यही देखा गया है कि टेंथ वाले ही अच्छे नंबर से पास होते हैं क्योंकि वो अधिक मेहनत करते हैं, ठीक है। अब उसके बाद से बात कर लेते हैं दोस्तों लास्ट क्वेश्चन की, पांचवा क्वेश्चन की, जिसमें भी आपको दो क्वेश्चन करने हैं और टोटल तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है। और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए पाँच अंक निर्धारित हैं, जिसमें पहला जो क्वेश्चन है वो त्रिभुज की भुजाओं कोणों में संबंध से लिया गया है और दूसरा क्वेश्चन अवकल गुणांक इसके ज्ञात करना है sec x plus tan x upon sec x minus tan x, ठीक है। तो कई तरीके से इसका मतलब निकाल सकते हैं, या तो डायरेक्ट भी आप कर सकते हैं या फिर इसको one upon cos x plus sine x upon cos x में फाइंड करके भी कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से करते हैं, ठीक है। और उसके बाद से ये स्पर्श रेखा चैप्टर से लिया गया है, जिसमें स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करना है, जिसमें यहाँ पे आपको ये तीन क्वेश्चन है, जिसमें आपको दो क्वेश्चन करना है, आपको दस नंबर मिल जाएगा। तो ये ओवरऑल ये मैथ का जो क्वेश्चन होता है, इसमें अगर आप सभी क्वेश्चंस को सही करते हैं तो आपको सभी क्वेश्चन के आंसर जो है वो नंबर पूरा परफेक्ट मिलता है। ये कई बार ये भी देखा गया है कि पचास में पचास भी लड़कों को मिल जाता है। सो मैथ का क्वेश्चन अच्छे तरीके से कीजिएगा और कोई भी डाउट हो तो मैथ मैथ का जो रिवीजन आपको करना है वो डेली बाय डेली करना है, क्योंकि मैथ जो है वो प्रैक्टिस वाला सब्जेक्ट है। अगर आप मैथ की प्रैक्टिस ज़्यादा करते हैं सो आप उसमें ज़्यादा तेज़ी से या फिर सही से क्वेश्चंस को कर पाएंगे। ठीक है दोस्त, तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल का आइकन ऑन कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि आपका एक शेयर उनको हमारे चैनल के साथ जोड़ सकता है। धन्यवाद दोस्तों।